नमस्कार दोस्तों भागेशाली कन्याओं की निशानी भागेशाली लड़कियों को कैसे पहचाने यदि कोई कन्या लड़की आप ढून रहे अपने जीवन साथी बनाने के लिए जीवन संगनी बनाने के लिए विभा करने के लिए तो दोस्तों आपको कैसे जानना है कि यह भाग्यशाली है क्योंकि भाग्यशाली कन्या का जीवन में होना यानि की आपकी तरक्की का होना और जीवन बहुत सुदर और सुखी जीवन होना इसका मतलब है तो भाग्यशाली कन्या को कैसे हम जान सकते हैं क्या ऐसे निशानिया हैं क्या ऐसे गुण हैं जिने देखकर जा प्स्तुर रिर्पिर्दी को अज़ा नियुए वाय कि अज़ा रियुए दोस्तों भागशाली लड़कियों की निशानी है सबसे पहली निशानी कि दोस्तों मुस्कुराहट जो लड़की जो खन्या हमेशा मुस्कुराना जानते हो और कटिन से कटिन परिश्रम को झेलना जानते हो जिनके चेहरे पर हमेशा हरके मुस्कुराहट रहे वो भाग्यशाली दोस्तों जिनके जीवन में अच्छे और बुरे को लेकर के बहुत ज़्यादा जो संबेदर्शिल हो sensitive हो कि बुरा नहीं होना चाहिए अच्छा ही अच्छा होना चाहिए अपना भले ही नुकसान हो जाए लेकिन दूसरे का नुकसान नहीं होना चाहिए इस तरह की धारणा वाले कन्याएं हमेशा भाग्यशाली होती है तीसरी बात यहां निकल कर आती है भाग्यशाली कन्याओं की निशानी पहचान है कि सौम्य भाषा जिन कन्याओं की भाषा बिलकुल सौफ्ट होती है जो क्रोध कम करती है या ना करती है और हर एक को अपने मीठी बोली से प्रभावित कर देती है ऐसी बोली की कोई बहंकर क्रोध में भी हो तो उसके बोली सुनकर के समझदारी उनके बोली से जलकने चाहिए तो जो भाशा बोली है उससे अच्छे अच्छे के दिमाग जो है बिल्कु ठंडे पड़ दाए तो ये भागेशाली कन्याओं के निशानी है और चोड़ा माथा जिन कन्याओं का माथा चोड़ा होता है वो भागेशाली होती है दोस्तों घने बाल, घने और लंबे बाल वाले, जो कन्याएं हैं, लडकियां हैं वो बहुत भागिशाली होती हैं, पती की लंबी उमर को लेकर की विशेशे हो पर प्रभाव दिखा दिता है जिन कन्याओं की आखें बड़ी-बड़ी होती हैं काली आखें बड़ी-बड़ी आखें सुन्दर आखें वो ऐसी आखों वाली कन्याई धन्वान और बहुत भगशाली होती हैं और जहां भी जाती है वहां पर जो है सब को अपने रूप सुन्दर से अपनी बोली भाशा से और अपने संसकारों से प्रभावित करती हैं और सब को सब के लिए मंगल कारी होती है ऐसे लड़कियों की का चहरा ही लिए हर एक विक्ति अगर प्रते दिन सुबा देख ले तो उनके सभी कार्य जो है पूरे होने लगते यानि शुब होती हैं बहुत शुब होती है होट पत अधर में रहती हैं वहाँ पर जो है हर प्रकार से स्वस्ता हमेशा बनी रहती है चहरा हमेशा घुलाबी हो जिन कन्याओं का वह बहुत ही शुब होती हैं कद काठी के दिए बात करें तो कद और काठी जो है एक सामन्य या फिर लंबी लड़की हो तो ज्यादा अच्छी हो होती है और सामन्य कद को लेकर के भी हो तो भी भागेशाली ऐसी कन्याएं होती हैं दोस्तों प्रवर्ति हमेशा जो कन्याओं की होप धार्मिक हो तो बहुत बैतर होता है धार्मिक सुभाव की और धार्मिक विचारों की कन्याएं हमेशा शुब होती हैं क्योंकि शुब औ और भाग्यशाली होती हैं क्योंकि ऐसी कन्या हमेशा धर्म को ले करके चलती हैं और शुब अशुब अच्छा या बुरा उन सारी चीजों का बहुत ज्यादा ग्यान होता है तो ऐसी कन्या हमेशा घर में ऐसी कन्याओं का होना यानि कि घर में देवी देवताओं का आश्रव के भी यानि कि सावान रूप में उबडखावड दात ना हो सुन्दर मोती की तरह चमकते हुए दात हो तो ऐसी कन्याएं बहुत ही भगशाली अपने लिए और अपने भविश्य पती के लिए ससुराल के लिए बहुत ही ज़्यादा शुब होती हैं लंबी उंगलियां जिन कन करने वाली होती है भागय को पलस करने वाली होती है पती के कारोबार करियर बिजनस आदी में बहुत साहक होती है और ऐसी कन्याओं से ऐसी लड़कियों के होने से जीवन में पती का जीवन जो है बहुत सुखी होता है और धन से संबंदित कारोबार से संबंदित बहुत ही शुब माना जाता है लकी साबित होती है ऐसी कन्या है दोस्तों धनू राशी करक राशी मीन राशी ब्रश राशी इन राशियों वाली कन्या जिन कन्याओं की यह राशिया हूँ ऐसी राशी वाली कन्या अधिकतर भाग्यशाली बहुत होती है और अपने भाग्यशाली बहु फल जो है फली भूत हो करके मिलता है कम-काम से पहुंच जाता अच्छी मेहनत इन लोगों को मिलती है ऐसे कन्याओं को इसलिए यदि पती अच्छा पती इनके साथ हो ऐसी कन्या किसी लड़के को मिल जाती है तो उनकी भाग्य की बाती क्या कहे सराहना करने वाली बात हो जाएगी और बहुत प्रब्लब भाग्यों को ले करके ऐसी कन्याएं आती हैं सफलताएं बहुत मिलती रहती हैं दोस्तों जिन कन्याओं के जिन लड़कियों के पैर जो है वो पैर अगर पूरा पैर यदि धर्दी पर चिपका हुआ हो पैर को देखकर क्या बंदाजा ला सकते तो ऐसी कन्याएं जो है लक्षमी का सुरूप माने जाती हैं जहां पाउं रखती है वहां धन की बरसात और सफलता का सूचक ऐसी कन्याओं के पैर माने जाते हैं इसे लिए शुब कन्याओं की ये शुब चरण जिस भी घर में जिसके जीवन में पड़ जाएं तो माना जाता है दोस्तों इसके साथ में ही जो जिन कन्याओं के जिन लड़कियों के लेफ्ट साइड में सिर से लेकर पैर तक लेफ्ट साइड में ज्यादा तिल हो या अधिक से अधिक तिल हो तो ऐसी लड़कियां भी बहुत लखी भागेशाली मानी जाती हैं मित्रों सबस संसकार पूर्वजों के संसकार और हमारे संसकार यदि के धर्म के संसकार यदि वो संसकारित हो तो वो शब से शुब और भग्यशाली माने जाते हैं इनी सारे चीजों के साथ साथ में मित्रों रसोई घर में खाने पीने बनाने में पाक शास्त्र में खाने पीने की चीज़े और रसोई से घर से जादा जिस कन्या का मन लगता हो तालुक हो या कीचन में विशेश खाने पकाने में जादा रूची जो कन्याई रखती है वो भी बहुत जादा भागेशाली माने जाती है क्योंकि ये सभी गुण जो है यदि जिन कन्याउ में होंगे वो अपने पती के लिए, ससराल के लिए, अपने माता-पिता के लिए और अपने लिए सभी प्रकार से पूरे घर के लिए बहुती भागेशाली होती है और अथक नहीं बलकि थोड़े से प्रयास से बहुत सारे ख पकार से आप जान सकते हैं कौन सी लड़की आपके लिए भैतर रहेंगी और किस कलनेया से आपको शादी करने चाहिए जीवन जंगनी बनाना चाहिए इसको आप अच्छी तरीक Chapel कर सकते हैं इन बातों को जान लेंगे दोस्तों हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना इस तरह की अपडेट्स हम आपको देते रहेंगे और यूट्यूब के मात्यम से और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कीज़ेगा ताकि इस तरह की नोटिफिकेशन आपको continue मिलते र झाल आपको भी उल्ट्यूब जरूर करना इस पर दो तरह का प।खिकेशन आपको जरूर के बेलते नोटी जरूर के लिए स्वश्तों हमारे चैनल को दिता जरूर के प्रूर को भीज़ेगा ठीको बाला हमारे चूर के उलते बेले धिस दल्यूर, कर दो ऊते हो ।दूर